Hare Krishna. Spiritual meditation क्यों करना है, पार्ट थ्री। तो हमने डिस्कस किया है अभी तक कि स्पिरिचुअल मेडिटेशन इसलिए करना है क्योंकि बॉडी और सेंसेस के लेवल पे केवल सफरिंग है, सेंस ग्रेटिफिकेशन इज सफरिंग, और माइंड इंटेलिजेंस की ईगो के लेवल पे अगर हम रहेंगे तो केवल स्ट्रगल है, वो भी सफरिंग ही है। पर अगर हम हार्ट के स्पेस में रहेंगे तो पीस, शेल्टर है। और आज हम डिस्कस करेंगे कैसे कि when we take part in spiritual meditation तो हमें एक इनसिग्निफिकेंट रहने में, तुच्छ रहने में आनंद अनुभव होता है। वो कैसे? जैसे एक एग्जाम्पल देता हूँ। एक बार मैं उड़ीसा में था कुछ भक्तों के साथ, और ऐसी एक परिस्थिति में हम फंस गए थे कि हमको कार में सुबह जाना था, चार बजे ड्राइविंग करके एक जगह पर पहुंचना था। नहीं, जगन्नाथपुरी जा रहे थे हम। चार बजे निकल गए सुबह और दस बजे तक पहुंचने वाले थे। और वहाँ का रोड भी बहुत छोटा सा था, नैरो रोड था। तो जैसे हमारा गाड़ी शुरू हुआ तो मैंने ड्राइवर को देखा, मैंने कहा अरे मैंने तो आपको कल रात को देखा प्रोग्राम में बारह बजे ख़त्म हुआ तो आप पूरा क्लीनिंग कर रहे थे। उसने कहा हाँ प्रभु जी, वो रात को चार, तीन, तीन चार बजे ख़त्म हुआ। तो मैंने कहा अरे साढ़े चार बजे तो हम गाड़ी में बैठ गए, तो आप सोए नहीं रात को? बोला नहीं। और पिछले दिन भी आप सोए नहीं? उसने कहा हाँ प्रभु जी, तीन दिन से और तीन रात से मैं सोया नहीं हूँ, पर अभी जगन्नाथपुरी पहुँच जाएंगे ना, फिर मैं सो जाऊँगा रूम में जाके। तो मैं डर गया, मैंने कहा ये व्यक्ति सोया ही नहीं है और अभी गाड़ी चला रहा है और फुल स्पीड में गाड़ी चला रहा था, और मैं उसके बगल में बैठा हूँ और मैं चैंटिंग कर रहा था। तो मैंने उसे देखा और मुझे लगा कि अभी वो कभी सो जाएगा, उसको झपकी लग जाएगी तो क्या होगा। तो हालांकि मैं जप कर रहा था, मेरे माइंड में मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं गाड़ी को कंट्रोल कर रहा हूँ। तो हर दो सेकंड में मैं उसको देख रहा था और मैं रोड को देख रहा था कि क्या गाड़ी सही दिशा में जा रही है, क्या गाड़ी कंट्रोल में है, कि गाड़ी रोड पे है कि नहीं है। तो पूरा कंट्रोल मूड में था और मैं गाड़ी रोक भी नहीं पाया क्योंकि बाकी लोग पहुंचना चाहते थे। बहुत सारा कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन था और मेरे पास और कोई चारा ही नहीं था। और पूरा एक घंटा मैंने जप किया, आठ माला हुआ मेरे से, पर पूरा जो मेडिटेशन था वो कंट्रोल फ्रीक में था, मैं कंट्रोल मूड में था। पर एकाएक मुझे लगा एक घंटे बाद कि मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा जपा भी नहीं हो रहा है, मेडिटेशन भी नहीं हो रहा और मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व भी नहीं कर पा रहा हूँ और ये गाड़ी चलाते जा रहा है। तो मैंने कहा कि अभी मैं गिव अप करता हूँ, अभी मैं छोड़ देता हूँ and I will take shelter, surrender, shelter. तो उस समय मैंने आंख बंद कर लिया और ये निर्णय कर लिया कि अब मैं आंख नहीं खोलूंगा जब तक हम अपने गंतव्य स्थान पर नहीं पहुंचेंगे।
तो जब मैंने शुरू किया मेडिटेशन, माइंड बहुत बार प्रोटेस्ट कर रहा था कि देखो गाड़ी बरोबर चल रहा है कि नहीं गाड़ी। फिर मैंने कहा नहीं, बस मुझे कंट्रोल नहीं करना है। मैंने स्टीयरिंग व्हील को छोड़ दिया और बीड बैग को पकड़ा और बहुत तकलीफ हुआ शुरू में। बाद में एक ऐसा स्तर आया कि because I took shelter, I gave up, तो मुझे एक अलग ही प्लेटफॉर्म पे मैंने एक्सपीरियंस किया शेल्टर एंड पीस। और तीन घंटा निकल गया, जपा हुआ, फिर बाद में हम पहुंच गए जगन्नाथपुरी। सो अभी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको ड्राइविंग के समय ऐसा रिस्क लेना चाहिए, नहीं, हमको रेस्ट लेना चाहिए और ड्राइविंग हमेशा पूरे रात को सोने के बाद ही करना चाहिए। पर ये एक विशेष एक्सेप्शनल सिचुएशन था। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब हम शेल्टर लेते हैं, जो हमें आनंद का अनुभव मिलता है, वो जो मेडिटेशन में जो हमें एक्सपीरियंस मिलता है वो इररिप्लेसेबल है और आपको ये जो शेल्टर किसी और चीज़ में नहीं मिल सकता। श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि जो मछली है, मछली पानी में ही संतुष्ट रहेगा। अगर मछली को पानी से निकाल देंगे और उसे कोका कोला देंगे या उसे बर्गर देंगे, वो मछली खुश नहीं होगा। मछली को आप लेटेस्ट स्मार्टफोन दीजिए, नहीं, मछली को पानी में ही जाना है। उसी प्रकार इस जगत में हमें कितनी भी सारी सुख सुविधाएं मिलेंगी, वो हमें वास्तव में सुख शांति और आनंद सुकून प्रदान नहीं कर सकती। जब हम भगवान के साथ जुड़ जाते हैं, जब हम आश्रय का अनुभव करते हैं, शेल्टर, तभी हमें सुख शांति मिल सकता है। और ये शेल्टर इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब हम शेल्टर के स्पेस में रहते हैं तो अपने आप जो शरीर के प्रॉब्लम्स हैं और माइंड का प्रॉब्लम्स है उसको हैंडल करने की हमें शक्ति मिलती है। जैसे अगर कोई बच्चा, उसे कहेंगे आप, वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का एग्जाम के लिए पढ़ाई कर रहा है, उसे कहेंगे कि आपका डिज़ायर क्या है, आपका गोल क्या है। अगर वो कहता है कि मुझे बस थर्टी फाइव परसेंट लाना है, मुझे पास होना है, तो शायद ऐसा होगा कि शायद वो पास नहीं हो। पर अगर उसका गोल है कि मुझे हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाना है, मुझे पूरा हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाना है और उसके लिए तैयारी कर रहा है, तो उसको थर्टी फाइव तो आराम से मिल जाएगा। जब हम कुछ बड़े चीज़ की इच्छा रखते हैं तो छोटा चीज़ मिल जाता है। हम अगर आकाश को छूने का प्रयास करेंगे तो कम से कम छत को तो छू लेंगे। अगर हम प्रेम, आश्रय का अनुभव अगर हम करना चाहते हैं, भगवान के साथ जुड़ना चाहते हैं, तो शांति तो अपने आप मिल जाएगा। इसीलिए इस जगत में जो लोग शांति की जो इच्छा रखते हैं, पीस, वो माइंड के स्तर पर रह रहे हैं और पीस उनको मिलेगा कभी नहीं मिलेगा। पर अगर हम लव, भगवान के साथ प्रेम का संबंध जोड़ना चाहते हैं, वो शेल्टर अनुभव करना चाहते हैं, तो peace becomes a by product. देखिए, अगर हम एक एक्सिस है माइनस टेन में है, तो माइनस टेन से हम ज़ीरो पर जाएंगे तो ज़ीरो से वापस स्लिप हो सकते हैं। पर अगर हम माइनस टेन से प्लस टेन में जाएंगे तो वो पॉजिटिव हो गया। तो जब हमारे जीवन में समस्याएं आती हैं तो हम अगर रिलीफ की इच्छा रखते हैं तो हमें रिलीफ नहीं मिल सकता। पर अगर हम भगवान से प्रेम की इच्छा रखते हैं तो रिलीफ में मिल जाता है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम स्पिरिचुअल मेडिटेशन को बड़ी गंभीरता से, प्रामाणिकता से अपनाएं।
और जो स्पिरिचुअल मेडिटेशन प्रैक्टिस करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो केवल बाहरी चीज़ों से वो मेडिटेशन होता है। रिमेंबर, मैं बार बार यही बात कह रहा हूँ कि जो मेडिटेशन है वो एक आंतरिक स्तर है, आंतरिक चेतना है। जैसे उदाहरण के लिए मैं दो घंटा एक बार जप कर रहा था, जब मैं मंदिर में ज्वाइन किया नए शुरुआत के दिनों में, दो घंटा जप में, पूरे जप में मैं सोच रहा था कि ब्रेकफास्ट में क्या है। तो आप सोचिए, अगर कोई दो घंटा जप कर रहा है और माइंड में केवल खाने के बारे में सोच रहा है तो वो कौन से स्पेस में रह रहा है? हमने तीन स्पेस डिस्कस किया, body and senses, mind and intelligence and soul. तो वो बॉडी और सेंसेस के स्पेस में रह रहे हैं, हालांकि हम मेडिटेशन कर रहे हैं पर हम खाने के बारे में सोच रहे हैं। और कभी-कभी मेडिटेशन करते हुए माइंड इधर उधर भाग रहा है, हम उसको कंट्रोल करने का प्रयास कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, तो वो स्ट्रगल का स्पेस हो गया। हालांकि हम आध्यात्मिक कार्य में हैं पर हम बॉडी के स्पेस में हैं या माइंड के स्पेस में। जैसे एक बार शुरुआत के दिनों में मैं जपा कर रहा था मंदिर में, तो मैं बहुत माइंड को कंट्रोल कर रहा था, मैं ऐसा जप कर रहा था, Hare Krishna Hare Krishna krishna krishna, बहुत स्ट्रगल कर रहा था। तो जपा होने के बाद वो संडे का दिन था, तो एक कांग्रेगेशन के डिवोटी मेरे पास आए, उन्होंने कहा प्रभु जी आप ऐसा जप क्यों कर रहे थे? मैंने कहा मेरा माइंड बहुत भाग रहा था, मैं कंट्रोल करने का प्रयास कर रहा था। तो उसने कहा प्रभु मैं हफ्ते में छः दिन बाहर रहता हूँ और इतना संघर्ष है, इतनी परेशानी है, इतना दुख है, और मैं मंदिर में आता हूँ, जैसे मंदिर में आता हूँ तो मुझे सुकून मिलता है, आराम मिलता है, शेल्टर मिलता है। और मैं आके देख रहा हूँ आप यहीं पे रह रहे हो, आप तो शेल्टर में रह रहे हो और आप इतना संघर्ष कर रहे हो। तो जैसे उसने ये बात कही हम दोनों हंसने लगे। तो मुझे उस समय साक्षात्कार हुआ कि केवल बाहरी चीज़ों से हमें आश्रय नहीं मिलता, हमारी मानसिक चेतना क्या है। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है। और कुछ लोग ऐसे भी हैं, कुछ बड़े नेता हैं या कुछ बड़े लीडर हैं जो बाहरी रूप से बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं और बहुत उनके लोग आलोचना भी कर रहे हैं, बहुत स्ट्रगल चल रहा है, पर वो इंटरनली बहुत पीसफुल है, उन्होंने शेल्टर लिया हुआ है। तो इसीलिए जो शेल्टर है, जो आध्यात्मिक मेडिटेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे बाहरी परिस्थितियां कुछ भी हों हम पीसफुल रहेंगे, हम कॉन्फिडेंट रहेंगे और हम इफेक्टिव भी रहेंगे, हम समाज में सक्रिय रूप से योगदान दे पाएंगे, कर पाएंगे कुछ प्रैक्टिकली। इसलिए वी विल आगे हम स्टडी करेंगे कि ये मेडिटेशन, स्पिरिचुअल मेडिटेशन हम कैसे कर सकते हैं, अलग-अलग जो तरीके हैं उसके अब हम डिस्कस करेंगे। Thank you very much. Hare Krishna.
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.